नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। तो आप सभी को पता है कि अभी हाल फिलहाल में chhattisgarh के मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल जी के द्वारा ऐसा कहा गया कि दस हज़ार शिक्षकों की भर्ती किया जाएगा। तो बिल्कुल, और वायरल भी हुआ है व्हाट्सएप में, फेसबुक में, टेलीग्राम में, वो जो ऑफिशियल सील साइन लगा हुआ जिसमें रिक्त पदों की जानकारी दिखाया गया है। साथ ही साथ चौदह हज़ार पाँच सौ चालीस में से कितने पद भर गए हैं, कितने रिक्त हैं, वो भी वायरल हुआ है। आपने देखा होगा, नहीं देखा होगा तो उसका भी एक वीडियो बना दिया जाएगा। तो अभी भी चौदह हज़ार पाँच सौ अस्सी या चालीस जितने भी पद हैं, पूरे पदों पे भर्ती नहीं हुआ है। सहायक शिक्षक के भी बचे हुए हैं, शिक्षक में भी बचे हुए हैं, व्याख्याता में भी बचे हुए हैं और लैब असिस्टेंट में भी बचा हुआ है। तो दोस्तों, बहुत सारे आप में से पूछ रहे थे कि सिलेबस क्या होगा, क्योंकि आप भी आगे जो भर्ती होगी और भर्ती निश्चित रूप से होगी कभी ना कभी, क्योंकि शिक्षकों की स्वीकृत पदों में अभी भी बहुत सारे पद खाली हैं, जिसके लिए भविष्य में परीक्षा हो सकती है और निश्चित तौर पे होगी ही। तो दोस्तों, आप देख सकते हो कि आपके सामने आज सहायक शिक्षक के पद हेतु परीक्षा योजना या फिर सिलेबस या पाठ्यक्रम भी बोल सकते हो, जो कि हिंदी एवं अंग्रेजी माध्यम दोनों पद हेतु है। तो दोस्तों, ये देख लीजिए आप लोग। और ये जो है सहायक शिक्षक जो पद है, ये असल में प्रयोगशाला वाला सिलेबस नहीं है। प्रयोगशाला सहायक या लैब असिस्टेंट का जो सिलेबस है वो अलग है और उनका जो शैक्षणिक अर्हता मांगा गया है उस पद के लिए वो भी अलग है। तो दोनों को एक ही ना समझें। सहायक शिक्षक विज्ञान, सहायक शिक्षक कला, दो प्रकार का सहायक शिक्षक प्राइमरी में भर्ती किया जाता है। विज्ञान में बारहवीं में गणित और जीव विज्ञान लेकर जो पढ़ाई करते हैं तथा कृषि विषय लेकर जो पढ़ाई करते हैं नए नियम के अनुसार वो सहायक शिक्षक विज्ञान पद के लिए योग्य होते हैं शैक्षणिक रूप से। तथा इसके अलावा अन्य सब्जेक्ट वाले जैसे कला हो गया और वाणिज्य हो गया और अन्य जो भी विषय बचते हैं वो सभी कला के अंतर्गत माने जाते हैं। तो दोस्तों, हम यहाँ पे देख रहे हैं सहायक शिक्षक के पद हेतु परीक्षा योजना, जो कि दोस्तों सहायक शिक्षक कला और सहायक शिक्षक विज्ञान दोनों पदों के लिए एक समान होगा। हालांकि पिछला जो दो हज़ार उन्नीस में हुआ था वो हिंदी माध्यम में सहायक शिक्षक विज्ञान के लिए ही हुआ था, परंतु अंग्रेजी माध्यम में सहायक शिक्षक कला और सहायक शिक्षक विज्ञान दोनों के लिए हुआ था और सिलेबस दोनों के लिए एक समान था। तो अभी भी हम जो देख रहे हैं वो हिंदी और अंग्रेजी माध्यम दोनों के लिए एक समान होगा तथा कला और विज्ञान दोनों के लिए एक समान होगा। तो ये महत्वपूर्ण बात है जो आपको ध्यान में रखना है। तो चलिए देख लेते हैं पहले सारांश के रूप में कि किस टॉपिक से कितने प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे कुल एक सौ पचास अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं। ये दो हज़ार उन्नीस का जो सिलेबस था शिक्षक भर्ती का वही है, भविष्य में भी यही सिलेबस होगा।
ऐसा पूरा 99% गुंजाइश है, संभावना है कि इसमें परिवर्तन नहीं होगा सिलेबस में, व्यापम के माध्यम से अगर ये परीक्षा होती है तो। तो यहाँ पे कुछ सात बिंदु हैं या सात पॉइंट्स हैं, टॉपिक्स हैं और उसके समक्ष कितने अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं, साथ ही साथ कितने प्रश्न पूछे जाते हैं ये आपको पता चलेगा। तो पहला जो पॉइंट है वो है बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र, जिसको चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी भी कहते हैं अंग्रेजी में, सीडीपी, जहां से 30 अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं। दोस्तों ध्यान से देखिए, 30 अंक के प्रश्न बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से पूछे जाते हैं। अब ये 30 अंक के 30 प्रश्न होते हैं, मतलब प्रश्नों की संख्या भी 30 ही होती है। और सामान्य हिंदी में 25 अंक के पूछे जाते हैं और प्रश्नों की संख्या भी 25 होती है, यानी कि एक प्रश्न के लिए एक अंक मिलता है। अब आप लोगों के दिमाग में ये भी प्रश्न होगा कि क्या इसमें ऋणात्मक मूल्यांकन होता है या नेगेटिव मार्किंग होता है, तो इसका जवाब है हाँ, बिल्कुल। cg vyapam में जितनी भी नियुक्ति के लिए परीक्षाएं होती हैं उसमें आजकल अब काफ़ी वर्षों से ऋणात्मक मूल्यांकन का प्रावधान कर दिया गया है। इसका मतलब अगर एक प्रश्न आपका गलत होता है तो 2019 के नियम अनुसार 0.25 जो है अंक माइनस होता था एक प्रश्न गलत होने पे। इसका मतलब चार प्रश्न गलत होने पे एक अंक आपका माइनस हो जाता था और एक प्रश्न सही होने पे एक अंक मिलता था। तो ये नियम है। अब सामान्य अंग्रेजी में भी 25 अंक के 25 प्रश्न पूछे जाएंगे या पूछे गए थे। और देख सकते हैं गणित में 30 अंक के 30 प्रश्न पूछे जाते हैं, जो कि 10वीं स्तर के प्रश्न होते हैं और 10वीं तक सभी गणित पढ़ाई करते हैं। 10वीं स्तर तक का ही होता है सिलेबस, 10वीं के बाहर का नहीं होता है। 10वीं में जितना पढ़ा, 10वीं तक जितना पढ़ा जाता है गणित, वहीं तक का प्रश्न उसी सिलेबस से उठा के पूछा जाता है। पर्यावरण अध्ययन इन्वायरमेंटल स्टडीज़ में से 20 अंक के बीस, 20 प्रश्न पूछे जाते हैं। और ध्यान दें कि ये पर्यावरण अध्ययन में मैं आपको बता देता हूँ, पर्यावरण मतलब सिर्फ पेड़ पौधों से संबंधित ही प्रश्न नहीं होता, बल्कि सामान्य ज्ञान के प्रश्न भी इसमें से पूछे जाते हैं, परिवार से संबंधित प्रश्न भी पूछे जाते हैं। इसके अंतर्गत कई प्रकार के प्रश्न बनते हैं, जिसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आने वाले वीडियोस में आपको उसका आइडिया मिल सके। साथ ही बेल आइकन आएगा, उसे भी दबाइए ताकि नोटिफिकेशन मिले आपको कि वीडियो आ गया है। और ये बिल्कुल फ्री है। इसके बाद छठवां पॉइंट है कंप्यूटर संबंधित सामान्य ज्ञान। तो आजकल cg vyapam में जितनी भी नियुक्ति या अन्य विभाग या अन्य मंडल द्वारा भी परीक्षाएं होती हैं, तो कंप्यूटर का एक पोर्शन होता है जहां से प्रश्न पूछे जाते हैं। मतलब कंप्यूटर आजकल बहुत ज़रूरी है, तो बहुत लोगों को कंप्यूटर से संबंधित जानकारियाँ कम होती हैं, लेकिन ये आसान है, इसके लिए भी वीडियोस हैं उपलब्ध और आगे भी आएंगे। तो यहाँ से 10 अंक के 10 प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके बाद सामान्य ज्ञान है, तो सामान्य ज्ञान में सब कुछ आ जाता है, नागरिक शास्त्र, इतिहास, भूगोल, विज्ञान यानी कि सामान्य विज्ञान जो 10वीं तक सभी पढ़ते हैं, और विश्व का इतिहास, भूगोल, देश का इतिहास, भूगोल और विशेष करके chhattisgarh से संबंधित सामान्य ज्ञान पूछा जाता है। और ये सिर्फ 10 अंक के 10 प्रश्न होते हैं, तो इसको विशेष ध्यान दीजिए। और अब हम इसको डिटेल में देखते हैं। तो यहाँ पे डिटेल में दिया हुआ है सिलेबस, इसको आप ध्यान से देखिए और अंत तक देखिए, ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। तो ये है पाठ्यक्रम सहायक शिक्षक विज्ञान, सहायक शिक्षक कला, हिंदी माध्यम और अंग्रेजी माध्यम दोनों के लिए। और ये प्रयोगशाला सहायक शिक्षक से बिल्कुल अलग है, वो अलग पद है, उसकी शैक्षणिक अर्हता भी अलग है, उसमें डी एड की अर्हता नहीं है, जबकि सहायक शिक्षक विज्ञान, सहायक शिक्षक कला में डी एड की अर्हता है। और क्या-क्या इसमें अर्हता होनी चाहिए उसके लिए एक अलग वीडियो बनाया जाएगा। यहाँ पे हम सिलेबस की बात कर रहे हैं। पहला पॉइंट था बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र यानी कि चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी। इसके अंतर्गत बहुत अच्छे से सिलेबस को बांटा गया है, इकाई अनुसार आपको बताया गया है ताकि तैयारी करने में सहूलियत हो। सिर्फ टॉपिक नहीं लिखा है बल्कि इकाई अनुसार उसको दर्शाया गया है। इससे ये भी स्पष्ट होता है कि इस इकाई से इतने प्रश्न आ सकते हैं, इस इकाई से इतने, तो तैयारी करने में सहूलियत होती है दोस्तों, जो कि मैं आपको बता रहा हूँ। और इस तरह की विशेष टॉपिक्स पर वीडियोस आते रहते हैं, इसीलिए मैं कह रहा हूँ चैनल को SUBSCRIBE कीजिए, वीडियोस को व्हाट्सएप, टेलीग्राम, फेसबुक में शेयर कीजिए, लाइक का बटन ज़रूर दबाइए दोस्तों, और कमेंट बॉक्स में लिखिए, आपके प्रश्न लिखिए, सुझाव लिखिए, डाउट्स लिखिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपना नॉलेज बढ़ाइए। तो इकाई एक में बाल विकास परिचय है, जिसके अंतर्गत आप देख सकते हैं विकास की अवधारणा, विकास की अवस्थाएं, गर्भावस्था, शैशवावस्था, प्रारंभिक व उत्तर बाल्यावस्था, किशोर अवस्था। उसके बाद दूसरा पॉइंट है शारीरिक, संज्ञानात्मक, सामाजिक, संवेगात्मक विकास। तीसरा पॉइंट विकास को प्रभावित करने वाली बातें, प्रकृति एवं पोषण, निरंतरता एवं अनिरंतरता, प्रारंभिक एवं परवर्ती अनुभव, बाल विकास की सामाजिक एवं सांस्कृतिक पृष्ठभूमि, बच्चों का अध्ययन, कुछ तरीकों से परिचय। तो इसके अंतर्गत बहुत सारे प्रश्न बनते हैं, उसके लिए वीडियोस आएंगे, उसको भी आप ज़रूर देखें। इकाई दो में विकास के पहलू के अंतर्गत शारीरिक एवं गत्यात्मक विकास, शारीरिक नियंत्रण एवं एवं समन्वयन का विकास। तो दोस्तों आप लोग डी एड बी एड करके ही इस पद के लिए अर्हता रखते हैं, तो आप ये सब जो पढ़ रहे हैं इससे आप परिचित होंगे कि ये शब्द क्या हैं, किससे संबंधित है, कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं। और जो बिल्कुल डी एड बी एड नहीं किया है वो इन शब्दों को नहीं समझेगा और ये सिलेबस नहीं समझ पाएगा, जो बाल विकास शिक्षा शास्त्र से संबंधित जो टॉपिक है और जो इकाई है उसको। तो आगे देखिए, खा संवेगात्मक एवं नैतिक विकास। कुछ सामान्य सिद्धांत, शरीर के अंगों के अनुपात में बदलाव, ऊंचाई व वजन की वृद्धि, शारीरिक बनावट में बदलाव, नियंत्रण का विकास, स्थूल एवं सूक्ष्म संवेगात्मक विकास, नैतिक विकास, विद्यालय एवं घर का वातावरण, मित्र साथी समूह एवं वयस्कों के साथ संबंध, बाल विकास की सामाजिक एवं सांस्कृतिक पृष्ठभूमि, व्यक्तित्व का विकास एवं समाजीकरण। इकाई तीन, बाल विकास शिक्षा शास्त्र के अंतर्गत सीखना एवं संज्ञान का विकास। सीखना क्या है और बच्चे कैसे सीखते हैं, विविध धारणाओं की समीक्षा, व्यवहारवादी, संरचनावादी, सामाजिक संकल्पनाएं, संज्ञान क्या है, बच्चों की सोच पर जीन पियाजे के विचार। तो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, ये जीन पियाजे बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और निश्चित रूप से चाहे वो सी टेट हो, सी जी टेट हो या शिक्षक भर्ती हो, जीन पियाजे से एक न एक प्रश्न सौ प्रतिशत पूछा जाता है। इसी तरीके के टॉपिक्स और महत्वपूर्ण बिंदुओं के लिए आपको मैं कह रहा हूँ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप शिक्षक में भर्ती में अच्छे नंबर लाएं, सी टेट में अच्छे नंबर लाएं। तो ज्ञान निर्माण के तरीके, स्कीमा, सम्मिलन है ना, समायोजन, व्यवस्थापन, संतुलीकरण, यहाँ से प्रश्न बिल्कुल निश्चित रूप से आएगा ही। उसके बाद अगला है, अगला देख सकते हैं किशोरों की सोच के लक्षण, मानसिक संक्रियाएं क्या हैं, शैशव अवस्था से किशोर अवस्था तक सोच का विकास व उसकी कड़ियां, संवेदी क्रियात्मक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक शैक्षणिक महत्व, लेव वेगोत्स्की, रचनावाद, निकट विकास क्षेत्र, इसके फोल्डिंग, शिक्षक की भूमिका। तो ये जितने नाम देख रहे हैं ये सब वैज्ञानिकों के या फिर मनोवैज्ञानिकों के नाम हैं जिन्होंने बाल विकास शिक्षा शास्त्र से संबंधित अपने सिद्धांत बताए हैं जो विश्वविख्यात हैं और जिस पे पूरा डी एड बी एड का बाल विकास शिक्षा शास्त्र से संबंधित कोर्स है जिसको हम पढ़ाई करते हैं। अब अगला बिंदु है बच्चा एवं समाधानकर्ता तथा वैज्ञानिक अनुसंधानकर्ता। बच्चों का वैकल्पिक अवधारणाओं को सीखना, सीखने की प्रक्रिया में बच्चों द्वारा की जाने वाली गलतियां सीखने की प्रक्रिया का एक सार्थक पद है, इसे समझना, अभिप्रेरण और सीखना। तो ये बिंदु बिंदु दिया है दोस्तों, यहीं से एक एक प्रश्न उठा के परीक्षा में पूछ देता है। जैसे यहाँ पे लिखा है समाधान करता है, वैज्ञानिक अनुसंधान करता है, इसी को एक प्रश्न बना के दे देता है, दिया भी है। तो निश्चित रूप से आपको तैयारी कैसे करना है ये भी इस सिलेबस के साथ साथ आपको बताया जा रहा है। तो विशेष तौर पे वीडियो को ध्यान से और अंत तक देखें जरूर।
अभिप्रेरण और सीखना। अब इकाई चार देखिए, बाल विकास शिक्षा शास्त्र के अंतर्गत चार इकाई में बांटा है, तीस अंकों का तीस प्रश्न होता है, यानी कि एक इकाई से लगभग कितने कितने सात या आठ, सात या आठ अंक का प्रश्न प्रत्येक इकाई से पूछा जाएगा। बिल्कुल पूछा जाएगा सात या आठ प्रश्न, किसी से सात किसी से आठ, लेकिन पूछा जरूर जाएगा प्रत्येक इकाई से। तो विशेष अवस्था वाले बच्चे मतलब जो विशेष आवश्यकता वाले जो बच्चे होते हैं, जिन्हें दिव्यांग या विकलांग कहा जाता है, तो विशेष आवश्यकता वाले बच्चों से अभिप्राय क्षति, अपंगता एवं अक्षमता, विभिन्नताओं में समानता, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के साथ कार्य, इसको सी डब्ल्यू एस एन भी बोलते हैं। ज्ञान और शिक्षाक्रम, शिक्षाक्रम की जरूरत, शिक्षाक्रम की अवधारणा, पाठ्यक्रम की अवधारणा, शिक्षाक्रम निर्माण की समस्याएं, शिक्षाक्रम के चुनाव के आधार, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009, शिक्षकों की भूमिका एवं उत्तरदायित्व, बाल अधिकार। तो ये हो गया बाल विकास शिक्षा शास्त्र, जो पहला टॉपिक था सिलेबस का। अभी सात बिंदु हैं, सात पॉइंट हैं, उसमें से पहला पॉइंट के अंतर्गत चार इकाई था ये, मतलब सिलेबस छोटा नहीं बहुत बड़ा है और यहाँ से बहुत प्रश्न बनते हैं। अब सिलेबस का जो दूसरा पॉइंट था नंबर दो, वो था भाषा एक हिंदी, और तीसरा पॉइंट है भाषा दो अंग्रेजी। तो पहले हिंदी का देख लेते हैं, इसमें भी बहुत अच्छे से इकाई अनुसार दिया है, आप देख सकते हैं। और हम देखते हैं, चलो तो पहला जो इकाई है दोस्तों वो है वर्ण विचार, जिसके अंतर्गत स्वर, व्यंजन, अक्षर, वर्तनी, लिंग, वचन आदि, संधि, स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि, यहाँ से लगभग एक, दो या तीन अंक का प्रश्न निश्चित रूप से पूछेंगे ही। उसके बाद है इकाई दो शब्द विचार, शब्द रूप, शब्द रचना, स्रोत के आधार पर शब्दों के वर्ग, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशी, अर्थ के आधार पर शब्द भेद, पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, अनेकार्थी शब्द। निश्चित रूप से किसी टॉपिक से प्रश्न ना भी आए लेकिन आ भी सकता है, किसी टॉपिक से दो प्रश्न भी दे देता है, लेकिन ये प्रत्येक इकाई से एक, दो या तीन प्रश्न निश्चित रूप से पूछा ही जाएगा। हर एक टॉपिक से हिंदी का कह रहा हूँ, हर एक टॉपिक से प्रश्न आए जरूरी नहीं है, किसी टॉपिक से दो प्रश्न भी पूछ देंगे, किसी टॉपिक से एक भी प्रश्न नहीं पूछेंगे, ऐसा होता है। तो इकाई तीन शब्द रचना, उपसर्ग, प्रत्यय, समास, अनेक शब्दों या वाक्यांश के लिए एक शब्द। लेकिन प्रत्येक जो इकाई बटा है, प्रत्येक इकाई से प्रश्न निश्चित रूप से आएगा, ये श्योर है। इकाई चार पद व पद भेद, संज्ञा, संज्ञा के प्रकार, कारक चिन्ह, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया। इकाई पांच वाक्य परिचय, वाक्य के अंग, वाक्य के भेद, पदक्रम। इकाई छः से रचना, मुहावरे तथा लोकोक्तियां, अपठित गद्यांश। और इकाई सात और इकाई आठ जो है दोस्तों वो विशेष तौर पे डी एड बी एड में जो आप पढ़ते हैं वहाँ से है, वहाँ से पूछा जाता है। तो बच्चों की भाषाई विकास की प्रक्रिया, भाषा विकास के चरण, बच्चे स्कूल आने से पहले क्या-क्या सीख कर आते हैं, बच्चे भाषा कैसे सीखते हैं, स्कूल आने वाले बच्चों में भाषा सीखने की प्रक्रिया के गुण, बच्चों की भाषा सीखने की क्षमता। और इकाई आठ बच्चों में भाषाई क्षमता एवं उनका विकास। पढ़ना क्या है, अर्थ निकालने की प्रक्रिया, भाषा अर्थ ग्रहण करना एवं अर्थ निर्माण, भाषा सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, इसका अंतः संबंध। और इकाई नौ भी है तो नौ, आठ और सात, ये तीन इकाई जो है आपके बाल विकास शिक्षा शास्त्र से ही संबंधित है और ये हिंदी से संबंधित है, जो कि डी एड बी एड के कोर्स में रहता है। उसके ऊपर एक से छः तक सामान्य हिंदी है, जो अक्सर हर परीक्षा में पूछा जाता है। तो ये जो आठ, नौ और सात, सात, आठ और नौ विशेष रूप से ध्यान दें, यहाँ से आप नंबर गेन कर सकते हैं। तो भाषा में मूल्यांकन क्यों एवं उसकी प्रकृति, बच्चों में भाषा क्षमता के आकलन के संभावित तरीके, भाषा सीखने, लिखने व पढ़ने की प्रक्रियाओं में गलतियों की भूमिका। अब हम देखते हैं सिलेबस का पॉइंट नंबर तीन, भाषा दो अंग्रेजी। तो इसमें भी बिल्कुल इकाई अनुसार ही दिया है, देख सकते हैं ए बी और सिर्फ हाँ ए और बी, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा सिलेबस है अंग्रेजी का भी। पहला आप देखेंगे तो कंप्रहेंशन है, जिसके अंतर्गत दोस्तों दो अनसीन प्रोज है ना, two unseen prose passage with question on comprehension, grammar and verbal ability, जिसमें से कंप्रहेंशन के लिए सात, इसमें बिल्कुल डिवाइड करके दिया है ताकि आप अच्छे से उसको समझ सकें और उस हिसाब से तैयारी कर सकें। ग्रामर से चार, वोकेबुलरी से चार, इस प्रकार से चार चार आठ, आठ और सात पंद्रह, पंद्रह अंक के कंप्रहेंशन मतलब इकाई ए से, यूनिट ए से, और यूनिट बी से पेडागॉजी ऑफ लैंग्वेज डेवलपमेंट। तो ये है आपके डी एड बी एड से संबंधित इकाई बी या यूनिट बी वाला अंग्रेजी का, जो आप डी एड बी एड में पढ़ते हैं कोर्स में। तो उसमें पॉइंट वाइज दिया है, देख सकते हैं। Learning and acquisition, principles of language teaching, role of listening and speaking, function of language and how children use it as a tool, critical perspective on the role of grammar in learning a language for communicating ideas verbally and in written form, challenges of teaching language in a diverse classroom, language difficulties, errors and disorders, language skills, evaluating language comprehension and proficiency, speaking, listening, reading and writing, teaching learning material, textbook, multimedia materials, multilingual resource of the classroom, remedial teaching. यहाँ पे पॉइंट बताया गया है दोस्तों। साथ ही साथ आने वाले वीडियोस में इस टॉपिक से किस तरह के प्रश्न पूछा जाता है वो भी आपको बताया जाएगा। और इसके लिए चैनल SUBSCRIBE कीजिए, BELL आइकन ऑन कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। सिलेबस का चौथा जो पॉइंट है वो है गणित, जो कि कक्षा दसवीं स्तर तक का, एक से दस तक जितना पढ़ते हैं गणित वहाँ से ही पूछा जाता है। तो यहाँ भी इकाई अनुसार बांटा गया है। इकाई एक में गणित की प्रकृति से प्रश्न पूछा जाएगा, जिसमें गणितीय विचार किस तरह विकसित होते हैं, गणित का स्वरूप, गणितीय तरीके से सोचना, अमूर्तिकरण, विशिष्टीकरण और व्यापी व्यापकीकरण, जो कि आपके डी एड बी एड से संबंधित है। इकाई एक जो है डी एड बी एड से संबंधित टॉपिक है।
इकाई दो भी डी एड बी एड से संबंधित टॉपिक है, गणित सीखना सिखाना एवं आकलन। तो सीखने का मॉडल बनाना, सीखना यानी रटना, बैंकिंग मॉडल, सीखना यानी प्रोग्रामिंग, सीखना यानी समझ का निर्माण, शिक्षण की प्रचलित प्रथाएं, कक्षा में रचनावाद आकलन, अमूर्त सोच का विकास, अवधारणात्मक व प्रक्रियात्मक ज्ञान। अब इकाई तीन से शुरू होता है सामान्य गणित, जो कक्षा दसवीं तक आप लोग पढ़ते आ रहे हैं। इकाई एक और इकाई दो जो गणित का सिलेबस है वो डी एड बी एड से संबंधित है और जो डी एड बी एड कर चुके हैं वो उस टॉपिक को समझेंगे। इकाई तीन से देख सकते हैं फिर से उसमें बटा हुआ है। तीन दशमलव एक दशमलव प्रणाली के अंतर्गत मीट्रिक प्रणाली, लंबाई, क्षेत्रफल, आयतन, द्रव्यमान, समय के माप। तीन दशमलव दो संख्याएं, पूर्ण, सम, विषम, अभाज्य एवं विभाज्य संख्याएं, आरोही व अवरोही क्रम, स्थानीय मान। तीन दशमलव तीन साधारण भिन्न एवं दशमलव भिन्न, भिन्नों की परस्पर तुलना, इसके नियम, दशमलव भिन्न को साधारण भिन्न में बदलना। तीन दशमलव चार संख्यात्मक व्यंजकों का समीकरण, व्यंजक का सरलीकरण, बोर्डमास का प्रयोग। तीन दशमलव पाँच वर्गमूल, वर्गमूल निकालने की विधियां, गुणनखंड व भाग विधि, दशमलव वाले संख्याओं का वर्गमूल निकालना। तीन दशमलव छः महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्त्य, महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्त्य क्या है, इससे संबंधित समस्याओं के हल हेतु सूत्र। तीन दशमलव सात औसत, औसत निकालने की विधि। तीन दशमलव आठ प्रतिशत, प्रतिशत का अर्थ, प्रतिशत को दशमलव व दशमलव को प्रतिशत में बदलने की विधि। तीन दशमलव नौ साधारण ब्याज, साधारण ब्याज क्या है, इससे संबंधित प्रश्नों के सूत्र। तीन दशमलव एक शून्य लाभ तथा हानि, क्रय विक्रय मूल्य, लाभ हानि, इन्हें प्रतिशत व रुपयों में व्यक्त करना। तीन दशमलव एक एक अनुपात व समानुपात के नियम, अनुपात समानुपात साधारण नियम। तीन दशमलव एक दो चाल समय दूरी, चाल समय दूरी निकालने का सूत्र। तीन दशमलव एक तीन एक एक नियम, समय कार्य व मजदूरी। तीन दशमलव एक चार क्षेत्रफल तथा परिमाण। तीन दशमलव एक पाँच आयतन, ठोस की मापें, लंबाई चौड़ाई व ऊंचाई, घन व घनाभ व आयतन। तीन दशमलव एक छः समय। तो ये था गणित का सिलेबस, जो कि वीडियोस के माध्यम से आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं, बिल्कुल शिक्षक भर्ती के परिप्रेक्ष्य में। इसके लिए चैनल सब्सक्राइब करके रखिए दोस्तों, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। पर्यावरण अध्ययन जो है सिलेबस का पांचवा पॉइंट, इसके बाद छठवां और सातवां भी है, तो इसमें भी इकाई अनुसार ही दिया है। इकाई एक में स्वयं के पर्यावरण को समझना, पर्यावरण क्या है, पर्यावरण के घटक, सामाजिक, आर्थिक, प्राकृतिक, सांस्कृतिक पर्यावरण के घटकों की अंतःक्रियाएं, आज के संदर्भ में पर्यावरण के प्रमुख सरोकार, बच्चों के दृष्टिकोण से पर्यावरण की रोचकता। इकाई दो पर्यावरण के बारे में बच्चों की समझ, बच्चे की समझ, बच्चे का दृष्टिकोण, पाँच से सात व आठ से चौदह वर्ष के बच्चों की पर्यावरण के बारे में समझ, कैसे पता करें बच्चा पर्यावरण के बारे में क्या क्या जानता है, बच्चे कैसे सीखते हैं, आवाज़ और अनुभव सीखने में समाज और वयस्क की भूमिका। इकाई तीन, पर्यावरण अध्ययन क्यों पढ़ाएं? पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम के सरोकार, अवधारणाओं का बनना, प्राथमिक स्तर और सामाजिक अध्ययन की अवधारणाएं, कौशल क्या हैं, कौशलों का विकास। इकाई चार, पर्यावरण अध्ययन का शिक्षण शास्त्र, विज्ञान शिक्षण, सामाजिक अध्ययन शिक्षण, कक्षा कक्षा में शिक्षण कार्य, चित्रों को पढ़ना, बच्चों द्वारा बनाए गए चित्रों को समझना, दिन रात और ऋतुओं को समझना, समय नापना, नक्शे पढ़ना और समझना। इकाई पाँच में पर्यावरण अध्ययन व कक्षा कक्ष की यानी कि क्लासरूम की गतिविधियां। गतिविधि क्या है? प्रयोग सामग्री का संकलन, कक्षा कक्ष में गतिविधि का आयोजन और संगठन, छोटे छोटे प्रयोग चर्चाएं, क्षेत्र भ्रमण, सर्वे, प्रोजेक्ट, पुस्तकालय, सीखने के संसाधन के रूप में मूल्यांकन, अच्छा कक्षा कक्ष। इकाई छः, परिवार से संबंधित प्रश्न, आपसी संबंध, एकल एवं संयुक्त परिवार, सामाजिक बुराइयां, बाल विवाह, दहेज प्रथा, बाल श्रम, चोरी, दुर्व्यसन, नशाखोरी, धूम्रपान और इनके व्यक्तिगत, सामाजिक और आर्थिक दुष्परिणाम। तो दोस्तों सातवां है अपने शरीर की देखभाल, अपने शरीर की देखभाल, शरीर के बाह्य अंग और उनकी साफ सफाई, शरीर के आंतरिक तंत्रों की सामान्य जानकारी, संतुलित भोजन की जानकारी और इसका महत्व, सामान्य रोग, आंत्रशोथ, अमीबियोसिस, मेटाहीमोग्लोबिन, एनीमिया, फ्लूरो फ्लूरोसिस, मलेरिया, डेंगू, उनके कारण और बचाव के उपाय, टीकाकरण एवं पल्स पोलियो अभियान। इकाई आठ, पारिस्थितिकी तंत्र, पारिस्थितिकी तंत्र की संरचना, जैविक व अजैविक घटक, खाद्य श्रृंखला व खाद्य जाल, पदार्थों का चक्रण। तो दोस्तों आप में से बहुत लोग सोचते होंगे कि पर्यावरण मतलब पेड़ पौधा, जीव जंतु, बस इतना नहीं होता। इसमें बहुत व्यापक सिलेबस है पर्यावरण का, शिक्षक भर्ती, सी टेट, सी जी टेट के परिप्रेक्ष्य में, ठीक है, या इनके संदर्भ में इसका एक अलग ही सिलेबस होता है। कंप्यूटर संबंधी सामान्य ज्ञान जो इसका अगला पॉइंट है सिलेबस का, तो यहाँ से देख सकते हैं cg vyapam में जैसा होता है कंप्यूटर का सिलेबस सभी परीक्षाओं में सामान्यतः वैसा ही बिल्कुल इसमें भी है शिक्षक भर्ती में। तो कंप्यूटर का उपयोग, कंप्यूटर का उपयोग कहाँ कहाँ एवं किस लिए किया जाता है, इसकी सामान्य जानकारी, कंप्यूटर के प्रमुख भाग, CPU, input device, output device की सामान्य जानकारी, प्रिंटर के प्रकार, ink jet printer, laser jet printer एवं अन्य प्रकार के प्रिंटर, ऑपरेटिंग सिस्टम के नाम, M S DOS, commercial एवं ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम के नाम, कार्यालय के उपयोग के लायक सामान्य माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के अंतर्गत वर्ड, एक्सेल एवं पावर पॉइंट की जानकारी, इंटरनेट के उपयोग, email, document searching, website surfing, विभिन्न सरकारी विभागों के वेबसाइट की सामान्य जानकारी, एंटीवायरस का उपयोग, कंप्यूटर वायरस से होने वाले नुकसान एवं कंप्यूटर वायरस की सामान्य जानकारी, मल्टीमीडिया के उपयोग, ऑडियो, वीडियो एवं टेक्स्ट का उपयोग करने की सामान्य जानकारी, सीडी, डीवीडी से संबंधित सामान्य जानकारी, गूगल, गूगल, अल्टाविस्टा, YouTube की सामान्य जानकारी, सर्च इंजन से वांछित जानकारी कैसे प्राप्त की जाए इसकी सामान्य जानकारी, और सिलेबस का अगला पॉइंट है सामान्य ज्ञान। तो सामान्य ज्ञान में बहुत कुछ आ जाता है, इसका सिलेबस बहुत ही व्यापक है, कहीं से कोई भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो इसमें दे दिया गया है फिर भी आइडिया आपको। तो भारतीय राजनीतिक व्यवस्था एवं संविधान, मुख्य संवैधानिक प्रावधान, मौलिक कर्तव्य एवं अधिकार, सूचना का अधिकार, सांस्कृतिक राष्ट्रीय व्यक्तित्व, लोकतंत्र एवं चुनाव, लोकसभा, राज्यसभा, भारतीय इतिहास एवं राष्ट्रीय आंदोलन, भारतीय सभ्यता एवं सांस्कृतिक ऐतिहासिक घटनाएं। chhattisgarh बोर्ड की जो पुस्तक है उसमें कक्षा दसवीं तक का पाठ्यक्रम का जो स्तर है उस स्तर का रहता है। भारतीय स्वतंत्रता का इतिहास अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ सैंतालीस तथा उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद का घटनाक्रम। भूगोल chhattisgarh बोर्ड के कक्षा दसवीं तक की स्तर तक का सामान्य भूगोल पूछा जाता है और भारत एवं विश्व का भूगोल पूछा जाता है। भारतीय अर्थव्यवस्था के अंतर्गत सामाजिक एवं आर्थिक विकास, जनसंख्या परिप्रेक्ष्य, सकल राष्ट्रीय उत्पाद और प्रति व्यक्ति आय, प्रति व्यक्ति आय, पंचवर्षीय योजनाएं, कृषि एवं ग्रामीण विकास, औद्योगिक विकास, भारतीय अर्थव्यवस्था, बैंक प्रणाली, वर्तमान आर्थिक घटनाक्रम chhattisgarh बोर्ड के कक्षा दसवीं तक के पाठ्यक्रम स्तर तक का। सामान्य विज्ञान जो है chhattisgarh बोर्ड के कक्षा दसवीं तक के स्तर का भौतिक, रसायन शास्त्र एवं जीव विज्ञान, वनस्पति विज्ञान से संबंधित मूलभूत जानकारी पूछा जाता है। इसके बाद आता है chhattisgarh की सामान्य जानकारी, जिसमें chhattisgarh का इतिहास, भूगोल, राजनीतिक व्यवस्था, अर्थव्यवस्था, शासकीय योजनाएं, पुरस्कार सम्मान, परंपराएं, लोकगीत, संगीत, महत्वपूर्ण व्यक्तित्व एवं chhattisgarh के संबंधित में अन्य महत्वपूर्ण विषय तथा समसामयिकी जो करेंट अफेयर्स से संबंधित है वो भी पूछ लिया जाता है, विशेष करके chhattisgarh से संबंधित। तो सामान्य ज्ञान में विशेष ध्यान रखें कि बहुत सारे प्रश्न जो हैं chhattisgarh से संबंधित ही होते हैं। तो दोस्तों ये है सहायक शिक्षक विज्ञान, सहायक शिक्षक कला, अंग्रेजी माध्यम और हिंदी माध्यम का सिलेबस। हालांकि पूरा हिंदी में लिखा था, लेकिन अंग्रेजी में भी यही चीज़ ट्रांसलेट होकर यही सिलेबस रहेगा। तो दोस्तों वीडियो को आप लोग लाइक कीजिए, कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं सुझाव या प्रश्न, इसको व्हाट्सएप में शेयर कीजिए, टेलीग्राम में शेयर कीजिए, फेसबुक में शेयर कीजिए और जहाँ जहाँ शेयर करना चाहें कर सकते हैं दोस्तों। और धन्यवाद।